देखते हैं अब हम लोग सिक्सटीन सिक्सटीन नंबर में देखिए for any three three sets A B and C A minus B A minus B का मतलब यहाँ क्या है? ए में से हम लोग बी वाले जो एलिमेंट होंगे उन सबको हटा देंगे। ए के सभी एलिमेंट जो बी में नहीं हो, यही ना? अच्छा बी माइनस सी का मतलब बी के सभी एलिमेंट जो सी में नहीं हो। तो बी के सभी एलिमेंट जो सी में नहीं हो, वो एलिमेंट को जो हम लोग फिर ए माइनस बी में से सब्ट्रैक्ट करेंगे, ए माइनस बी में से जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फिर वही आपका ए माइनस बी ही बचेगा। समझ रहे हैं बात को? ए माइनस बी का मतलब है कि ए सेट के वे सभी एलिमेंट जो बी में नहीं हो, ठीक है? और बी माइनस सी का एलिमेंट बी सेट के वो सभी एलिमेंट का सेट जो सी में नहीं हो, ठीक है? यही ना होगा। तो यहाँ पर सिर्फ़ बी वाले एलिमेंट बचेंगे, वो सारे एलिमेंट बचेंगे जो सी में नहीं है। और उनको अगर हम यहाँ ए माइनस बी से हटाएँगे तो ए माइनस बी में जो एलिमेंट होंगे वो पहले से ही वो एलिमेंट है जो बी में नहीं है, ठीक है? तो उसमें से आप इसको घटाओगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ए माइनस बी ही आ जाएगा। आप एग्जाम्पल से इसको चेक कर सकते हो, यही आएगा। Fill in the blanks type है, इसलिए मैं इजीली बता दे रहा हूँ। चलिए सेवन।